स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर वैशाली देऊपुरा सेकिंड यर बीए के स्टूडेंट्स के इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम सेकिंड पेपर के अध्यन अध्यापन से संबन दितू हम लोग बच्चों प्रेजिडेंट पढ़ रहे हैं जो आपकी थर्ड उनिट का टॉपिक है और इससे पहले की क्लास में हमने राश्पती को जो शक्तियां भारतिय समिधान द्वारा दे गई है उनका अध्यन किया था सामान्यकालिन शक्तियों का पूर्व में आपको मैंने बताया था कि अध्यन की सुविधा की जश्टी से भारत के राश्पती की शक्तियां का व आज हम लोग पढ़ेंगे राश्पती की आपातकालिन शक्तियां अत्वा अधिकार संकट की स्थिती का सामना करने के लिए समिधान द्वारा राश्पती को कुछ विशेश प्रकार की शक्तियां प्रदान की गई है राश्पती की ये जो शक्तियां है आपात कालीन ये कई बार टर्चा का विशे रही है संशोधन परिवर्तन का विशे रही है 1975 में एमर्जेंसी के टाइम में 42 वे समिधानिक संशोधन के आधार पर संकट कालीन प्रावधानों को और अधिक कठोर बनाया गया लेकिन आपात काल में संकट कालीन प्रावधानों का जिस प्रकार से दुरुप्योग हुआ उससे इन प्रावधानों के विरुद्ध प्रतिक्रिया उत्पन होना नितांत स्वाभाविक था इसके अतिरिक्ट 1977 में सत्तारूर जनता पार्टी संकट कालीन प्रावधानों में कुछ परिवर्तनों के लिए वचन बद्धी जिससे की वर्तमान ये भविश्य के शासक वर्ग द्वारा इनका दुरुप्योग न किया जा सके इस रश्ची से 44 सम्विधानिक संशुदन द्वारा भी कुछ महत्वपून व्यवस्थाएं की गई भारत का सम्विधान का अनुचे 352 युद्ध बाहरी आक्रमन या सशस्त्र विद्रो की स्थिती से संकट कालीन व्यवस्था से संबंदित है मूल सम्विधान के अनुचे 352 में व्यवस्था थी कि यदि राश्पती को अनुभव हो कि युद्ध बाहरी आक्रमन या आंत्रिक अशांती की कारण भारत या उसके किसी भाग की शांती व्यवस्था नश्च होने का भय है तो यथार्थ रूप से इस प्रकार की परिस्थिती उत्पन होने की आशंका होने पर राश्पती संकट कालीन व्यवस्था की घोश्चना कर सकता था संसत की स्विक्रती के बिना भी यह दो महां तक लागू रहती और संसत से स्विक्रत हो जाने पर शासन इसे जब तक लागू रखना चाहता रख सकता था 44 में समयदानी संशोधन के बाद व्यवस्था में कुछ परिवर्तन हुआ इस प्रकार का आपातकाल युद्ध भारी आक्रमन या सशस्त्र विद्रो अत्वा इस प्रकार की आशंका होने पर ही डिकलेर किया जा सकेगा केवल आंत्रिक अशांती के नाम पर आपातकाल गोशिक नहीं किया जा सकता राश्पती द्वारा अनुच्छे 352 में आपातकाल की गोशना तभी हो सकेगी जब मंत्री मंडल लिखित रूप में राश्पती को ऐसा परामर्ष दे गोशना के एक मा के अंदर संसत की विशेश बहुमत से इसकी स्विक्रती आवश्योक होगी और इसे लागू रखने के लिए प्रती 6 मा बाद स्विक्रती आवश्यक होगी लोगसभा में उपस्तेत और मतदान में भाग लेने सदस्यों के साधारन बहुमत से आपातकाल की घुशना समाप की जा सकती है आपातकाल पर विचार ही तू लोगसभा की बैठक लोगसभा के 1 बैटेन सदस्यों की मांग पर अनिवारे रूप से बुलाई जाएगी राश्पती द्वारा की गई संकट कालिन घुशना को न्याले में चुनोती दी जा सकती है राश्पती द्वारा अनुच्छे 352 के अधिन संकट की घुशना पूरे देश के किसी एक या कुछ भागूं के लिए की जा सकती है इस गोशना के लागू रहने की समय में 19 में अनुच्छे द्वारा हमने बच्चो पढ़ा था मूल अधिकार उसमें हमने अनुच्छे 19 में जो 6 स्वतंतरताय दी जाती है उसके बारे में हमने अधिन किया था तो वो जो 6 स्वतंतरताय हैं वो स्थगित की जा सकती है मूल समीधान में ये व्यवस्ता थी कि संकटकाल के समय नागरिक अपने मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए न्याले की शरण नहीं ले सकेंगे लेकिन 44 समीधानिक संशोधन के आधार पर व्यवस्ता की गई कि आपातकाल में भी व्यक्ति के जीवन और शारिरिक स्वाधिन्ता के अधिकार को समाप या सीमित नहीं किया जा सकेगा इसके अत्रिक अन्य अधिकारों की रक्षा के लिए नागरिक न्याले की शरण नहीं ले सकेंगे राश्पती इस संकटकाल के समय संसत को राज्य सूची की विश्यों पर भी कानूर बनाने का अधिकार दे सकता है राश्पती केंद्र और राज्यों की बीच आय के वित्रण में भी परिवर्तन कर सकता है अनुच्छे 352 के अंतरगत 1962 में भारत पर चीन, 1971 में भारत पर पाकिस्तान का आक्रमन और 1975 में संकटकाल की गोशना की गई है राश्पती की आपात कालिन शक्तियों के अंतरगत जो दूसरी विवस्था है वह है राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने से उत्पन्न संकटकालिन अवस्था में राश्पती जो आपात काल लगा सकते है समिधान की द्वारा संगिय सरकार को यह उत्तरदाइत्व सौपा गया है कि वह देखे कि प्रतीक राज्य की सरकार समिधान के उपबंधों के अनुसार चलाई जा रही है या नहीं अनुछे 356 के अनुसार राश्पती को राच्य पाल के प्रतिवेदन पर या अन्य किसी प्रकार से यदि समाधान हो जाए कि ऐसी परिस्तिती पैदा होगी है कि राज्य का शासन समिधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा रहा है तो वह संकटकाल की गोशना कर सकता है संसत के द्वारा एक बार प्रस्ताव पास कर राज्य में 6 महा के लिए राश्पती शासन लागु किया जा सकता है 44 समिधानिक संशोधन से पहले राज्य में राश्पती शासन की अधिक्तम अवधी तीन वर्ष थी लेकिन इस व्यवस्ता में परिवर्तन हुआ कि राज्य में राश्पती शासन के एक वर्ष की अवधी के बार इसे और अधिक समय तक यदी जारी रखना है तो प्रस्ताव संसर द्वारा पारित होगा जबकि इस प्रकार का प्रस्ताव पारित किये जाने के समय अनुच्छे 352 के अंतरगर संकटकाल लागू हो और चुनाव आयोग यह प्रमानित कर दे कि वर्तमान समय में राज्जे में चुनाव करवाना संदव नहीं है किसी भी परिस्तिती में तीन वर्ष के बाद जो प्रसिरेंट रूल है वह लागू नहीं रहेगा इस परिस्तिती में राश्पती यह गोशित कर सकता है कि राज्य की कानून निर्मान की शक्ति का प्रयोग केंद्रिय संसत करेगी राश्पती राज्यपाल सहीत राज्य की किसी भी अधिकारी की शक्तियों को अपने हाथ में ले सकता है वह घोशना के उद्देशों की पूर्टी के लिए उर्चे नियाले की शक्ति को छोड़कर अन्य समस्त शक्ति अपने हाथ में ले सकता है जब लोगसभा की बैठक नहीं हो रही हो उस समय राश्पती राज्य की संचित निधी में से व्य का आदेश दे सकता है और राश्पती के द्वारा अध्यादेश जारी किये जा सकते हैं संकट की अवधी में अनुछेद 19 के द्वारा जो स्वतंतरताय दी गई है उन पर रोक लगाई जा सकती है समिधान लागू होने के पात से अब तक कहीं बार सौ से भी अधिक बार अनुछे 356 के अधीन संकटकाल गोशित किया जा चुका है राश्पती की आपातकालीन शक्तियों के अंतरगत बच्चों जो हम पढ़ते हैं जो तीसरी जो विवस्ता है वह वित्तिय संकट अनुछे 360 राश्पती को जब विश्वास हो जाए कि ऐसी परिस्तित्यां उत्पन हो गई है जिनसे भारत के वित्तिय इस्थाईत्व या साक को खत्रा है तो वह वित्तिय संकटकी गोशना कर सकता है ऐसी गोशना के लिए भी वही अवधी निर्धारित है जेव हमने अनुछे 352 में डिसकस करी थी इस अवधी में राश्पती कोई है अधिकार होगा कि वह आर्थिक द्रश्ची कोंड से किसी भी राज्य सरकार को आदेश दे सकता है संग तता राज्य सरकार के अधिकारियों के वेतन में जिनमें सुप्रीम कोट, हाई कोट के जज़स भी शामिल है उनमें कमी की जा सकती है राश्पती राज्य सरकारों को इस बात के लिए बाद्धि कर सकता है कि राज्य के समस्त वित्विधेर उसकी स्युक्रती के लिए प्रस्तुत किये जाएं संग की कारेकारिनी राज्य की कारेकारिनी को शासन संबंधी आविश्यक आदेश दे सकती है और राश्पती केंद्र तथा राज्जों की बीच धन संबंधी बटवारे में आविश्चर परिवतन कर सकते हैं देश में वित्य संकर्ट लागू करने का आउसर नहीं उपन हुआ है भारत का समिधान राश्पती को आपात काली शक्तियां देता है लेकिन राश्पती की संकर्काली शक्तियां कई बार आलोचना का विशे रही है हवी कामत ने समिधान सभा में कहा जिस दिन यह व्यवसा सीक्वार ही थी उस दिन कि यह शर्मनाग दिन है इश्वर भारतियों की रक्षा करे इसका मतलब बहुत कटू आलोचनाय की गई है आपात कली शक्तियों को लेकर क्योंकि कुछ आलोचकों का मानना था कि इस विवस्था से राश्पती तानाशाह बन सकता है जो समिधान ध्वारा भारत को संगात्मक शासन विवस्था जो स्थापिक की गई है उस संगात्मक रूप का अंत होता है इस विवस्था से राज्यों में विरोधी दलों की सरकारों का दमन संभव है आपातकारीन शक्तियों से राज्यों की वित्तिय स्वायत्ता समाप्थ होती है और जो मूल अधिकार है वे भी अर्थ हीन हो जाते हैं क्योंकि संकट काल में इन अधिकारों को समाप्त करने की जो विवस्ता है आलो चकों के अनुसार वह प्रजातंत्रे के लिए घातक है लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि जो आपात कलिन छक्तियां है राश्पती को उनका अपना एक विशेश व्यभारिक तर्ख है उनके पक्ष में कि ये जो संकट काली उपबंध है सबसे इंपोर्टन बात कि ये समर्धानिक उपबंध सामाने परिस्तितियों के लिए नहीं है केवल विशेश परिस्तितियों के लिए है और यह बात निर्विवाद रूप से सत्य है कि संकट काल में व्यक्ति की पून राजभक्ती की अधिकारी नहीं केंद्रिय सरकार हो सकती है, राज्य सरकारी नहीं यह उपबन संघात्मक व्यवस्था को समाप नहीं करते किवल सीमित करते हैं और जब स्तितियां सामान्य हो जाती है तो पुन जो व्यवस्था है वो सामान्य स्तिति को प्राप्त कर लेती है राश्पती या कोई अन्य अधिकारी तानाशाह नहीं बन सकता और क्योंकि जो चुमालिस्था समयधानिक संचुधन है उसमें कुछ ऐसी व्यवस्थाएं की गई है कि राश्पती जो है वो डिक्टेटर नहीं बन पाएगा संकटकाल में नागरिक अधिकारों की अपेक्षा राज्जे की सुरक्षा अधिक महत्तो पुन होती है इसलिए जो मूल अधिकारों के स्थगन की बात है वो कुछ तार्किक प्रतीत नहीं होती सशस्त्र विद्रो या वित्तिय संकट की स्थिती भी भयावह है और जो संविधान में दिये गए जो संकटकालिन उपबंध है यह मानना पड़ेगा कि जो राश्चर की सोतंत्रता है एकता है प्रजातंत्र की रक्षा है उसके लिए नितान्द आवश्रक है यह बात सही है कि 1975 में आपातकाल में आपातकलिन शक्तियों का बहुत अधिक दुरूपयों किया गया और इसलिए 44 में समिधानिक संशुगन द्वारा ऐसी विवस्थाएं की गई कि भविश्य के शासक वर्ग जो है इनका दुरूपयों ना कर सके तो इस प्रकार जो विवारिक रूप से संकटकालिन शक्तियों के पक्ष में तर्ख दिया जाता है कि क्यूं यह जो विवस्थाएं है वे देश के लिए आवश्यक है सिद्धान तुर्व्यवार में देखा जाए यह दी तो भारत का राश्पति राज्य का समयधानिक प्रधान ही है भारत की राश्पति का पद लेकिन उतना कमजोर नहीं है जितना की कई बार समझा गया है राश्पति को भारत की राज्य व्यवस्था में एक प्रभावशाली और सर्वूच परामश्दाता के स्थिती प्राक्त है व्यवहार में राश्पति पद की स्थिती व्यवहारिक राज्जनीती के कुछ तथ्यों पर निर्भर करती है जैसे कि सरकार का सुरूब जैसे अर्थात एक दल की सरकार है मिली जुली सरकार शासन की संसत की दोनों सदनों विशेश तया लोगसभा में स्थिती राश्पती का व्यक्तित्व राश्पती पद के संबन में स्वयम राश्पती का द्रश्चिकोन प्रधान मंत्री का व्यक्तित्व, राश्पती और प्रधान मंत्री के आपसी संबंद, राश्ट्री जन्मत की स्थिति आदी तो ये कुछ तथ्ये हैं जिन पर उनकी स्थिति जो है निर्भर करती है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि राश्पती भारत राज्य का समयधानिक प्रधान है लेकिन राश्पती का पद बहुत ही गरिमापून है और उसकी मजबूत स्थिती राजीती के कई वास्तविक तथियों पर निर्भर करती है